हाँ तो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से होंगे। मैंने शेखावाटी मिशन ऑलरेडी आपको करवा दिया है। आज मैं करवाने वाला हूँ सामाजिक विज्ञान का प्रश्न बैंक। अलग अलग किताब के हिसाब से आपकी चार किताबें हैं, चारों किताबों के मैं अलग अलग पार्ट आपको करवाऊंगा और बहुत ही शानदार करवाऊंगा। अगर देखो मेरी बात अगर आप मानते हो तो शेखावाटी मिशन रट लो। एक तो आपका शेखावाटी मिशन हो गया क्लियर, और दूसरा मैं बात करूँ तो जो क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ, ये प्रश्न बैंक जो है आपके सामने, इसको रट लो। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना। मैं बताता हूँ आपको, जब 80 नंबर का आपका पेपर है ना, लगभग मान के चलो 70% यही से उतरने वाला है, यानी 70 से 75 नंबर का जो पेपर बनेगा वो यही से बनेगा। क्लियर है? कुछ भी बाकी नहीं छोड़ा। अब एग्जामिनर पेपर बनाएगा कहाँ से, आप ये बताओ। एक एक क्वेश्चन बना दिया, एक एक क्वेश्चन अपने जो चैप्टर है उसमें से छाट के निकाल लिया है, अब कहाँ से बनाएगा बताओ। इसीलिए आप लोगों के पास मैंने कल भी बताया था, 13 मार्च है, 14 मार्च है और 15 मार्च है। मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी अगर अच्छे मार्क्स लाना है। दूसरा, एसएसटी थोड़ा हार्ड सब्जेक्ट पड़ता है, बच्चों को एसएसटी से डर लगता है, <clears throat> तो उसी एसएसटी को मैं बहुत ईजी बनाने वाला हूँ आपके लिए, जिससे कि आपको पेपर करने में भी आसानी हो और जो एसएसटी से डरते हैं उनका डर भी खोल देंगे अपन। और दूसरा, अच्छे नंबर ले आएंगे अगर मेरी बात आप मानते हो तो। तो बढ़ते हैं पहला चैप्टर की तरफ, देख लेते हैं पहला चैप्टर का आपका ये रहा आपका पहला चैप्टर, ठीक है। पहली बुक है आपकी भारत और समकालीन विश्व, क्लियर। इसमें आपके 5 चैप्टर हैं। पहला है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, भारत में राष्ट्रवाद, भूमंडलीकरण से विश्व का बनना, औद्योगिक औद्योगिकरण का युद्ध, मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया। फिर आपका ये दूसरे दूसरी किताब है समकालीन भारत, इसके चैप्टर आपके सामने है। ये 7 लोकतांत्रिक राजनीति, तीसरी बुक आ गई, 5 चैप्टर, आर्थिक विकास की समझ। तो बढ़ते हैं, देखो इसका सिलेबस ये रहा, जैसे 80 नंबर का तो आपका पेपर होगा, 20 नंबर के आपके सेशन होंगे, टोटल 100 नंबर हो गए, क्लियर। अब देखो चारों किताबें बता देता हूँ, ठीक है। भारत और समकालीन विश्व 2 20 नंबर का, समकालीन भारत जो आपकी किताब है ये भी 20 नंबर की, लोकतांत्रिक राजनीतिक 2 ये भी 20 नंबर की, आर्थिक विकास की समझ ये भी 20 नंबर की। तो टोटल 80 नंबर का आपका पेपर है। कितने नंबर का पेपर है? टोटल 80 नंबर का आपका पेपर है। अब देखो, अब मैं आपको मार्क्स भी बता देता हूँ। पहला चैप्टर 4 नंबर का है, दूसरा आपका 4 नंबर का, तीसरा 4 नंबर का, चौथा 4 नंबर का, पांचवा 4 नंबर का, ठीक है। और समकालीन भारत में बात करें तो देखो ये 3 नंबर का है, ये 2 नंबर का है, जल संसाधन 3 नंबर का है, कृषि आपका 3 नंबर का है, ये 4 नंबर का। तो इसी तरह सारे सारे चैप्टरों के अंक आप देख सकते हो, ठीक है।
आगे बढ़ो। तो अब है पहला आपके पास, देखो इतने शानदार क्वेश्चन निकाले गए हैं, वाक्य में आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। दूसरा मैं कहता हूँ वाक्य में जिसको मैं कह रहा हूँ ना सेवेंटी प्लस बनाना, मेरी बात को घोट के पी लेना। क्या है जो मैं आपको शेखावाटी मिशन के क्वेश्चन बताए और ये प्रश्न बैंक जो बता रहा हूँ, यह से आपको सब कुछ रटना। इसके अलावा भी बहुत सारा कंटेंट मैं आपको उपलब्ध कराऊंगा, लेकिन आपको पढ़ना है, मेहनत करनी है। फर्स्ट डिवीजन प्लस तो आपको बनानी है, ठीक है भाई। अपने सपने और अपने माँ बाप के सपने कब पूरे होंगे? जब आप लोग मेहनत करोगे और अच्छे से मेहनत करोगे। मेहनत करनी है लेकिन अच्छे से मेहनत करनी है। दूसरा देखो मैं आपको बताता हूँ, आपको मेहनत तो करनी है लेकिन सही मार्गदर्शन के अनुसार मेहनत करनी चाहिए, ठीक है। बहुत जगह मेहनत तो बहुत ज़्यादा करते हो लेकिन मार्क्स नहीं ला पाते, इसलिए आपको मेहनत करनी है और अच्छे से मेहनत करनी है और सटीक रणनीति और सही मार्गदर्शन के अंदर, क्या ना, राइट टाइम पर राइट डिसीजन, यानी सही समय पर सही निर्णय आपकी किस्मत बदल देता है। इसलिए दसवीं, दसवीं के बाद बारहवीं, बारहवीं के बाद आपकी जॉब लगने वाली, और राजस्थान पुलिस के लिए तो आप दसवीं पास करने के बाद भी एलिजिबल हो जाओगे कुछ पोस्टों के लिए। तो बिल्कुल आप मेरे साथ जुड़े रहें, मैं सही इस समय पर आपका मार्गदर्शन भी करता रहूँगा। फिलहाल अपन चलते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की तरफ। पहला चैप्टर मैंने बता दिया यूरोप में राष्ट्रवाद। देखो फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? फ्रांस की क्रांति 1798 में हुई थी, ठीक है। नेपोलियन की संहिता का निर्माण 1816। यंग इटली की स्थापना किसने करी थी? जोसेपे मैत्सिनी। वियना की संधि कब हुई थी? 1815। फ्रांस का पहला शासक जो था वो लुई सोलहवां था, जबकि सम्राट पहला नेपोलियन था। यूनानियों को आज़ादी के लिए कब तक संघर्ष, कब संघर्ष प्रारंभ हुआ था? 1921 में। काबूर कौन था? सर्डिनिया और पिडमांट का प्रधानमंत्री। उत्तर इसके सामने दिए हुए आप देख सकते हो, ये खालिस्तान है। इसके बाद देखो, क्रांति के बाद स्टेट जनरल का नाम बदलकर क्या रखा गया? फ्रांसीसी लोगों का अंतिम राजा कौन था? फ्रैंकफर्ट संसद का आयोजन कहाँ पर हुआ? जर्मनी का एकीकरण का जनक कौन था? जर्मनी महासंघ की स्थापना कब हुई? ये सारे जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इटली का एकीकरण का जनक किसे माना जाता है? तो ये सारे सवाल आप लोगों को देखने बड़े इंपॉर्टेंट सवाल है, बता रहा हूँ ना, आपका एक सवाल नहीं छूटने देंगे, बस सारा आपको याद करना है। आगे बढ़ो तो लघुरात्मक प्रश्न आपके सामने कि उदारवाद से क्या अभिप्राय है, जनमत संग्रह क्या होता है, ठीक है, ब्रिटेन के राष्ट्रगान का नाम क्या है। फिर लघुरात्मक प्रश्न, यानी फ्रांस में नेपोलियन द्वारा प्रारंभ की गई नागरिक संहिता 1804 में किन्हीं चार विशेषताओं का वर्णन करना है। रूढ़िवाद क्या है, गैरीबाल्डी पर टिप्पणी लिखनी है, बिस्मार्क के ऊपर टिप्पणी, जर्मनी का एकीकरण, <coughs> जर्मनी के एकीकरण के प्रमुख चरण, ठीक है। अब निबंधात्मक प्रश्न आ जाओ। अब निबंधात्मक प्रश्न में मैं आपको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, पहले पार्ट से याद रखना, मेरी बात को याद करके जाना। जर्मनी का एकीकरण इंपॉर्टेंट है और इटली का एकीकरण इंपॉर्टेंट है। जर्मनी और इटली, देखो एक तो इटली हो गया, एक जर्मनी हो गया, दोनों में से एक सवाल आपको पक्का मिलेगा, क्लियर है, दोनों रट के जाना। अब बढ़ते हैं दूसरे चैप्टर की ओर। ये दूसरा चैप्टर आ गया, बड़ा ही शानदार चैप्टर है आपका। महात्मा गांधी ने नमक यात्रा कहाँ से शुरू की थी? तो महात्मा गांधी की नमक यात्रा की बात कर लूँ तो महात्मा गांधी जो नमक यात्रा शुरू की थी वो कहाँ से करी थी? साबरमती से करी थी, है ना। और महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका कब लौटे थे? 1915 में लौटे थे, ठीक है। तो ये सारे इनके आंसर आपके सामने दिए हुए, सारे देख सकते हो आप। इसके बाद आपके खाली स्थान से फिर अति लघुरात्मक प्रश्न भी है। स्वराज पार्टी के निर्माता कौन थे? गांधी जी ने राजनीतिक गुरु कौन था? गोपाल कृष्ण गोखले थे। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था आपका? गांधी इरविन समझौता हुआ था कब हुआ था? 1931 में हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था आपका कब और कहाँ हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड आपका कहाँ हुआ था आप सभी को पता, पंजाब के अमृतसर में हुआ था जलियांवाला बाग में, 13 अप्रैल 1919। मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद करके जाना, पक्का बनेगा। खिलाफत आंदोलन के दो प्रमुख नेता का नाम, वंदे मातरम गीत के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। कह रहा हूँ ना, आप एक बार मेरे पे भरोसा कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर करना। इतने बेहतरीन क्वेश्चन मैं आपके लिए लाया हूँ, मज़ा आएगा आपको पढ़ने में और वाकई में इनसे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। अगर आप मेरा, मेरा कहा मानते हो, मेरी बात मानते हो, तो एक सवाल बाहर नहीं जाने देंगे, इस बात में मैं बिल्कुल निश्चिंत हूँ। बारदोली आंदोलन, चोरा चोरी घटना कब हुई थी? आनंद मठ, पिकटिंग से क्या आशय, वर्साई संधि, हिंदी स्वराज किसने लिखी थी, बेगार से आप क्या समझते हैं? सारे सवाल आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल याद रखने होंगे आपको। आगे बढ़ते हैं। गिरमिटिया मजदूर कौन थे? पूना पैक्ट किनके मध्य हुआ? साइमन कमीशन क्या था? इसके बाद आगे आ जाओ लघुरात्मक प्रश्न आगे। गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार के प्रति असहयोग की नीति क्यों अपनाई? गांधी इरविन समझौते के बारे में आप क्या समझते हो? खिलाफत आंदोलन पर टिप्पणी कीजिए। असहयोग आंदोलन का शहरों पर क्या प्रभाव पड़ा? ठीक है भाई साहब, मज़ा आ जाएगा आपका। एक बात ध्यान रखना, जितने भी कैंडिडेट हैं, स्टूडेंट हैं, जितने विद्यार्थी अपने हैं, उन सभी को ये शेयर करना। अगर ये सवाल आप 3 दिन में याद कर लेते हो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, क्लियर बात है। दूसरा, शेखावाटी मिशन पढ़ लो और ये मेरी क्वेश्चन बैंक याद कर लो, याद तो करना ही पड़ेगा। देखो एसएसटी में एक बात अब आपको ध्यान से बता रहा हूँ मैं, एसएसटी में ना याद करना पड़ेगा, हिंदी इंग्लिश की तरह काम नहीं चलेगा कि पैसेज आ गया इंग्लिश में तो कर लिया, हिंदी में पद्यांश गद्यांश कर लिया पास हो जाएंगे, कुछ भी लिख दिया तो पास हो जाएंगे।
यहाँ कुछ भी नहीं चलेगा भाई साहब, यहाँ तो जो पढ़ के जाओगे ना वही लिखना पड़ेगा। थोड़ा सा टफ सब्जेक्ट पड़ता है, लेकिन आप मेरे बताए हुए क्वेश्चन याद कर लोगे तो अच्छे से आप पास हो जाओगे, गारंटीड पास हो जाओगे। मैं तो कहता हूँ जिस बच्चे को कुछ नहीं आता उसके लिए बता रहा हूँ। अगर जिस बच्चे को बहुत डर लगता है कुछ भी नहीं पढ़ा तो देखो बाईस नंबर पक्के कर लो। सर बाईस नंबर कैसे? पंद्रह तो एबीसीडी आएंगे, सात खालिस्तान आएंगे, शेखावाटी मिशन और प्रश्न बैंक के खालिस्तान एबीसीडी रट दो, खालिस्तान एबीसीडी रट दो सारे। बाईस नंबर आप ले आते हो तो वैसे ही पास हो जाओगे। सेशनल जाएंगे तुम्हारे पंद्रह, पंद्रह और बाईस तुम्हारे तो सैंतीस हो गए, तैंतीस वाले पास हो जाता है, पाँच नंबर ज़्यादा हो गए, ठीक है। और इसके अलावा बड़े क्वेश्चनों में तो कुछ लिखोगे, दो चार पाँच नंबर तो उनमें भी तो लाओगे, तो बिल्कुल बेफिक्र रहे आप, जैसा मैं बता रहा हूँ वैसे करते रहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला चैप्टर है आपका भूमंडलीकृत विश्व का बनना, ठीक है, तीसरा चैप्टर है। इसमें जो इंपॉर्टेंट सवाल है, कैरिबियाई द्वीप समूह में शामिल नहीं है तो आपका आयरलैंड शामिल नहीं है। अमेरिका की खोज कोलंबस ने करी थी, इंडिया की खोज तो वास्को डी गामा ने करी। हेनरी मार्टिन स्टैनली कौन थे? तो हेनरी मार्टिन स्टैनली पत्रकार और खोजी थे, आविष्कारक। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी का सबसे बुरा असर जो पड़ा था वो अमेरिका पे पड़ा था। किस पे पड़ा था? अमेरिका पे। आगे बढ़ते हैं, खाली स्थान है आपके, याद कर लेना। इसके बाद छोटे क्वेश्चन है, ब्रेटन वुड संस्था किसे कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। आगे आ जाओ। अमेरिका में विश्व के विभिन्न देशों को लोगों का आने का कारण क्या था? कैनाल कोनाली, कैनाल कॉलोनी से क्या अभिप्राय है? असेंबली लाइन क्या थी? टिप्पणी देनी है आपको, हिटलर और विश्व बैंक के बारे में लिखना। इसके बाद महामंदी के कारण बड़े बड़े सवाल आपके सामने हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला चैप्टर देखते हैं, चैप्टर नंबर चार औद्योगिकरण आपके सामने। <coughs> कौन सा? औद्योगिकरण। देखो मैं बताता हूँ, औद्योगिकरण चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है, चार नंबर का है ये, बड़ा इंपॉर्टेंट है। औद्योगिक क्रांति के सर्वप्रथम किस देश के अंदर प्रारंभ हुई थी, ठीक है। दूसरा, भारत में प्रथम लौह इस्पात संयंत्र का है स्पैनिंग जेनी। स्पैनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था? मुंबई में कपड़ा मिल कहाँ स्थापित है, ठीक है। बंगाल की पहली जूट मिल का स्थापित की गई। ये सारे उत्तर दिए हुए बिल्कुल आपको याद करने, खाली स्थान भी दिए हुए। अब देखो इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से स्टार्ट है। भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? पश्चिम नजरिए के प्राच्य का क्या आशय है? गिल्ड से आप क्या समझते हैं? भारत के किन्हीं चार प्रारंभिक उद्योगपतियों के नाम लिखिए। भारतीय उद्योगों के संदर्भ में जावीर की क्या भूमिका थी? स्टेपलर से क्या अभिप्राय है? गुमास्ता कौन थे? भारत की पहली कपड़ा मिल कब और कहाँ स्थापित हुई थी? ठीक है, ये सारे सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ से आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे गाइस। जोबर कौन था? औद्योगिकरण के प्रारंभिक दौर में क्या परिवर्तन हुए? बुनकर और गुमास्ता के बीच टकराव की स्थिति।
इंग्लैंड में कारखाना को देखा हुआ बड़ा क्वेश्चन में बन सकता है। औद्योगिकरण से आप क्या समझते हैं? और प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध की तिथि भी याद रखना। प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था 1944 से 1918 तक हुआ था, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं और इसका आखिरी सवाल, भारत में विश्व समकालीन जो बुक है आपकी, उसका आखिरी सवाल आपके सामने, मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया। देखो, मुद्रण की सबसे पहली तकनीक किस देश में प्रारंभ हुई थी? गंभीर हिंदी की छपाई की शुरुआत किस दशक में हुई थी? जापान की सबसे पुरानी पुस्तक डायमंड सूत्र कब छपी थी? आधुनिक छापेखाने का आविष्कार कब हुआ? इतना इंपॉर्टेंट गुलामगिरी पुस्तक की हुबहू देखने को मिलेंगे, वापस कह रहा हूँ, 110% कह रहा हूँ, विश्वास के साथ कह रहा हूँ, सारे क्वेश्चन हुबहू देखने को मिलेंगे। बिल्कुल अच्छे से तैयारी करके जाना, मजा आ जाएगा आपको। फिर ये खालिस्तान है। इसके बाद देखो अति लघुरात्मक आपके प्रश्न है। भारत में सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है, कब स्थापित हुई? बंगाल गजट नामक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? ठीक है, जापानी की सबसे पुरानी पुस्तक कौन सी थी? और इसके बाद मैं बात करूँ तो कब छपी थी? कित गाया उत मारो कौन थे? इसके बाद आगे आ जाऊँ तो उल्मा कौन थे, कंपोजिटर किसे कहते हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो, भारत में मुद्रण से पहले पांडुलिपियों पर टिप्पणी लिखनी है आपको। जापान में मुद्रण के विकास को संक्षेप में समझाना है, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है आपकी। फिर यहाँ से आपकी दूसरी किताब स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह मैं पहले पार्ट उपलब्ध करवा दिया, फिर जल्द ही दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा चौथा पार्ट उपलब्ध करवा दूंगा मैं। तो आज के लिए बस इतने ही। ये कमेंट करना आपको कि क्वेश्चन कैसे लगे, बेहतरीन क्वेश्चनों का संग्रह, ठीक है। और दूसरा मैं बता दूं कि ये क्वेश्चन मैंने नहीं बनाए, ये आपके राजस्थान बोर्ड की तरफ से जारी किए गए। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चनों को आप अच्छे से याद करना। टाइम बिल्कुल देखो ख़राब मत करना, वेस्ट मत करना, बहुत कीमती है। समय के साथ चल लो, भला हो जाएगा आपका। सारा का अच्छे से रिवीजन करना, क्योंकि एसएसटी थोड़ी सी हार्ड पड़ती है, उसको अच्छे से पढ़ने की कोशिश करो तीन दिन में। तीन दिन में देखो मैं बताता हूँ ना, जिन बच्चों को कुछ भी नहीं आता वो चारों किताबें मत रटो, बिल्कुल नहीं पढ़ा लिखा। मैं कहता हूँ दो किताब कोई सी भी अच्छे से पढ़ लो, चार नहीं पढ़ी जाती दो पढ़ लो। हाँ, जिन्हें अच्छे मार्क्स लाना है, जिन्हें फर्स्ट डिवीजन प्लस बनानी है, जो टॉपर्स है उन्हें तो सभी पढ़नी पड़ेगी, लेकिन मैं उसको बता रहा हूँ जिसे कुछ भी नहीं आता, क्योंकि चालीस नंबर में से आप आराम से बीस से पच्चीस नंबर भी ले आते हो तो फिर आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एबीसीडी खालिस्तान चारों किताबों के रट लो, बाकी बड़े क्वेश्चन छोटे क्वेश्चन जो हैं वो केवल दो किताबों के रट लो। तो आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।